हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज की रेसिपी है मिर्ची फ्राई। अगर आपको तीखा चटपटा पसंद है ना तो ये रेसिपी आपके लिए है, आपको बहुत पसंद आएगा। ये मिर्ची फ्राई आप बड़ा पाव, समोसा या खाना, रोटी, चावल किसी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। आप एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये मिर्ची फ्राई बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम बनाते हैं मिर्ची फ्राई। सबसे पहले यहाँ पे मिर्ची ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम। इसे अच्छे से धो के साफ़ करके इसके पानी को पोंछ लिए हैं, सुखा लिए हैं और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो मिर्ची के डंडी को हम नहीं हटाएंगे, इसे रखेंगे और बीच से एक चीरा लगाएंगे। और ये मिर्ची को दो पार्ट में हमें नहीं करना है, बस इसके बीच से एक चीरा लगा लेंगे। आप देख सकते हैं कैसे। और अगर आपका मिर्ची तीखा है, ये मिर्ची तीखा नहीं है, इसे हम पहले यूज कर चुके हैं तो ये बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है। अगर आपके पास तीखा वाला मिर्ची है तो इसके बीज को थोड़ा सा निकाल सकते हैं, इससे थोड़ा सा ये तीखा कम हो जाएगा। तो पूरे मिर्ची को ऐसे ही हम कट कर लेंगे, बीच से बस एक चीरा लगाना है, दो भाग में इसे नहीं करना है। तो यहाँ पे पूरे मिर्ची में हम चीरा लगा लिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस पे एक पैन चढ़ाए हैं, पैन में डालेंगे तेल। दो चम्मच के करीब सरसों तेल डाले हैं। ज़्यादा तेल की ज़रूरत इसमें नहीं है, कम तेल में ही बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाता है। और आप सरसों तेल की जगह कोई भी तेल ले सकते हैं। हम घर में ज़्यादातर सरसों तेल यूज करते हैं तो इसलिए यहाँ पे सरसों तेल ही लिए हैं। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें मिर्ची डाल लेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखिएगा, मिर्ची को हमें हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। अगर आप गैस का फ्लेम स्लो रखेंगे तो फिर मिर्ची सॉफ्ट हो जाएगा। अगर आपको सॉफ्ट मिर्ची पसंद है तो फिर स्लो गैस पे इसे फ्राई कर सकते हैं, पर अगर आपको मिर्ची में थोड़ा सा क्रंचीपन चाहिए तो हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कीजिएगा। और मिर्ची डालने के बाद ना थोड़े से छींटे बाहर आने लगते हैं, तो आप ऐसे कवर से अपने आप को बचाते हुए फ्राई कीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा इसमें से मिर्ची का बीज उड़ उड़ के बाहर आने लगता है, तो सावधानी से इसे फ्राई कीजिएगा। गैस का फ्लेम हम हाई रखे हुए हैं और दो से ढाई मिनट तक हम इसे पलटते हुए इसके साइड को चेंज करते हुए फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर तक छींटे निकलता है, उसके बाद फिर छींटे बंद हो जाती है। तो जब तक छींटे निकले तब तक आप इसे ऐसे कवर कर लीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मिर्ची के ऊपर वाइट वाइट सा दिख रहा है ना, तो बस मिर्ची हमारा फ्राई हो रहा है। थोड़ी देर और हम फ्राई कर लेंगे। ये वाइट वाइट पूरे मिर्ची के ऊपर आ जाए तब तक आप इसे फ्राई कर लीजिए। गैस का फ्लेम हाई ही रखिएगा, इससे आपका मिर्ची बहुत क्रंची फ्राई होगा, खाने में बहुत अच्छा लगेगा।
पर अगर आपको सॉफ्ट मिर्ची पसंद है तो गैस को बिल्कुल स्लो कर दीजिए और थोड़ी देर के लिए इसे कवर कर दीजिए, इससे आपका मिर्ची सॉफ्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर रहे हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाले हैं हम कलर के लिए, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और अब इसमें एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। खटाई इसमें ज़रूर डालिएगा, इससे मिर्ची का तीखापन थोड़ा सा और कम हो जाएगा। और अब हम मिर्ची को अच्छे से इन मसाले में लपेट लेंगे। तो थोड़ी देर इन मसाले में हम मिर्ची को लपेट लेते हैं। नमक लास्ट में डालेंगे, नमक पहले मत डालिएगा, नहीं तो मिर्ची सॉफ्ट होने लगेगा। तो अब हम इसमें नमक डाल लेंगे और नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि अभी हम इसमें नींबू का जूस भी डालेंगे, तो खट्टा पे नमक थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, तो थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल लिए हैं। एक नींबू का जूस डाल लेंगे और अब मिर्ची को अच्छे से हम इसमें लपेट लेंगे। यहाँ पे भी हम गैस का फ्लेम हाई ही रखे हुए हैं। इन मसालों में अच्छे से मिर्ची को लपेट लेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देंगे ताकि ये मसाले मिर्ची के अंदर तक जा सके। तो इसे अच्छे से फैला के थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। एक मिनट के लिए बस हम यहाँ पे इसे कवर किए थे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिर्ची हमारा पूरी तरह से फ्राई हो चुका है, तैयार है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर दिख रहा है ये। गैस को बंद कर देंगे। मिर्ची फ्राई पूरी तरह से बनके तैयार है खाने के लिए। हम इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत टेस्टी ये लगता है। आपकी फीका सादा खाने का टेस्ट ये बढ़ा देगा। अगर आपको मिर्ची खाना पसंद है, तीखा अच्छा लगता है तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगेगा। वैसे आप इसे समोसा, बड़ा पाव, बहुत सारी चीज़ों के साथ खा सकते हैं। बनाना बहुत आसान है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसे सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।